Exam with me के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो फ्रेंड देखिए UP triple S C ANM result की घोषणा कर दी गई है। कल देर रात जो है कि इसका Result घोषित कर दिया गया था। आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट भी प्रोवाइड किया गया था। तो अब देखिए फ्रेंड, जितने भी सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उन सभी कैंडिडेट को बहुत बहुत शुभकामनाएँ कि उनका सिलेक्शन हो चुका है, और जिनका नहीं हुआ है वो घबराए नहीं। और उनको अब क्या करना है कि यहाँ पर देखिए जो मुख्य सेविका का फॉर्म निकला हुआ है, अगर आपने ग्रेजुएशन किया है गृह विज्ञान और समाजशास्त्र वगैरह सब्जेक्ट से, तो आप उस फॉर्म को फिलअप करिए। और यहाँ पर जो है कि आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, यहाँ से आप जो है उस वीडियो पर जाइए और देखिए उस वीडियो को, और जो कि जो उसमें भी जो योग्यताएं हैं उसको अगर आप परिपूर्ण कर पा रहे हैं तो आप जो है फॉर्म को फिलअप करिए। उसमें भी कंपटीशन बहुत कम ही रहने वाला है, क्योंकि वो भी जो है कि केवल महिलाओं के लिए ही है। तो पेट 2021 से ही रहेगा, तो उसमें देख ही रहे हैं कि पेट 2021 में कितने कैंडिडेट यहाँ पर छूट गए थे। चूँकि उस समय केवल 17 लाख कैंडिडेट ने यहाँ पर फॉर्म जो है कि एग्जाम दिया था, और इस बार क्या है कि सैंतीस लाख कैंडिडेट ने यहाँ फॉर्म जो है फाइनल सबमिट किया है। तो आप देख सकते हैं लगभग 20 लाख कैंडिडेट जो है यहाँ पर प्लस हो चुके हैं। तो इस बार जो भी वैकेंसी जब आएगी यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू, तो उसमें कंपटीशन बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है। तो देखिए फ्रेंड, बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स के क्वेश्चन आ रहे थे कि ROLL NO. के साथ सर ये प्रोविजनल क्या है। तो प्रोविजनल के संबंध में आपको बता दें कि देखिए प्रोविजनल का कैटेगरी से कोई लेना देना नहीं है। और देखिए बहुत सारे फ्रेंड्स कर रहे थे कैटेगरी से कोई मतलब है क्या, तो वही है कि कैटेगरी से कोई इसका लेना देना नहीं है। और देखिए डीवी के टाइम कोई डॉक्यूमेंट आपने कम जो है जमा किया है, जिसको बाद में जमा करने का टाइम और शपथ पत्र आपने वहाँ पर दिया है, इसीलिए उनका जो है Result प्रोविजनल डॉक्यूमेंट के साथ निकला है और इसलिए जो है कि आपका प्रोविजनल लिखा हुआ है। और देखिए अब इनको करना क्या है कि जो डॉक्यूमेंट कम आपका रहा होगा वो आपको आयोग में जाकर जमा करना पड़ेगा, तब फाइनल सिलेक्शन और ज्वाइनिंग आपको मिलेगी। और देखिए जो बाकियों की ज्वाइनिंग है, जो जिनका डॉक्यूमेंट पूर्ण है, वो उनकी जो है ज्वाइनिंग जो है कि अपने समय से यहाँ पर हो जाएगी। और देखिए कई फ्रेंड्स के यहाँ पर क्वेश्चन आ रहे थे कि सर नंबर ज़्यादा है फिर भी सिलेक्शन नहीं हुआ। तो एक फ्रेंड्स का हमारे यहाँ क्वेश्चन आया था कि ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट हैं और इनका जो है कि अड़तीस नंबर, ये बता रहे हैं कि मेरा अड़तीस नंबर है और इनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो आपको बता दें कि अगर आपके हो सकता है ई डब्ल्यू एस का जो सर्टिफिकेट है उसको जो है कि यहाँ पर कंसीडर ना किया गया हो, या फिर ये जो है कि बैक डेट का हो, या फिर ये इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी डॉक्यूमेंट में, इसलिए इस डॉक्यूमेंट को कंसीडर नहीं किया गया है। तो इसलिए आपका यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हुआ हुआ, इसलिए उसके बाद जो है कि यू आर का आप देख रहे हैं कट ऑफ कितना है, पचास नंबर, इसलिए आपका यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हो पाया है। अगर तब भी आपको लगता है कि नहीं आपका जो है कि डॉक्यूमेंट सही था, उसको जो है सही पाया गया है, उसके बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, तो आपको आयोग पहुंचना चाहिए। कल मंडे की डेट में बहुत सारे यहाँ पर मित्र जो है जा रहे हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है और जो एकदम माइनर मिस्टेक से यहाँ पर बचे हुए हैं और पॉइंट से, केवल पॉइंट से यहाँ पर पॉइंट फाइव वगैरह से जिनका सिलेक्शन रुका हुआ है, वो भी कैंडिडेट कल यहाँ पर जा रहे हैं। क्योंकि आपको बताया गया था कि यहाँ पर देखिए जो आपके आयोग की है नौ हज़ार दो सौ बारह सीटें हैं तो देखिए यहाँ पर दिया गया है कि लगभग देखिए 9212 सीटें हैं और उस पर देखिए 8831 कैंडिडेट का ही यहाँ पर चयन हुआ है। तो बाकी देखिए जो तीन सौ इक्यासी यहाँ पर कैंडिडेट की सीटें यहाँ पर खाली रह गई हैं, तो इन्हीं सीटों को जो है कि भरने के लिए जो है कि कैंडिडेट यहाँ पर आयोग पहुँचेंगे कि जो भी सीटें खाली हैं उस पर जो है कि ज्वाइनिंग क्या आप सेकंड लिस्ट जारी करेंगे या फिर ये पद यहाँ पर खाली रहेंगे। तो उसी के संबंध में देखिए यहाँ पर वार्ता करने जो है कि पहुँचेंगे कैंडिडेट कल की डेट में मंडे को। तो आप भी पहुँचिए मंडे को सुबह में 10 बजे। जो भी आपकी समस्याएं हैं आप वहाँ से जो अधिकारी हैं वहाँ अपनी शिकायत को दर्ज कराइए। सुबह 10 बजे आपको जो है कि आयोग पहुँचना है, उसके बाद ही जो है कि आपकी समस्या का यहाँ पर निर्धारण हो सकता है। तो देखिए फ्रेंड, बहुत सारे यहाँ पर फ्रेंड्स के और क्वेश्चन आते कि क्या दूसरी लिस्ट आएगी या फिर पद खाली रह जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर लगभग तीन सौ इक्यासी पद खाली हैं और हो सकता है कि लगभग 8000 कैंडिडेट्स में से 10-15 यहाँ पर ज्वाइनिंग न लें, 10-15 कैंडिडेट हो सकता है ज्वाइनिंग न लें, तो यह संख्या बढ़कर लगभग 400 हो जाती है। तो 400 कैंडिडेट का वेटिंग लिस्ट जो है कि जारी किया जा सकता है। लेकिन अभी तक जो है कि आयोग, जब से मैं देख रहा हूँ तब से अभी तक आयोग ने कोई दूसरी लिस्ट यहाँ पर जारी नहीं की है। और यहाँ पर कुछ कोर्ट केस के, यहाँ पर जो कोर्ट केस के आदेश के अनुसार भी यहाँ पर कोर्ट केस ने आदेश दिया, फिर भी बहुत सारे यहाँ पर जो है कि आयोग ने, और एक जूनियर असिस्टेंट 2015 का Result था, उसमें जो है कि कोर्ट केस ने, कोर्ट ने आदेश दिया था कि जो है कि आपका यहाँ पर ज्वाइनिंग इनको जो है कि दे दीजिए, सेकंड लिस्ट जारी करिए, लेकिन फिर भी आयोग ने यहाँ पर उसकी लिस्ट जो है जारी नहीं की थी और वो वहाँ पर पद खाली रह गए थे। फिर उसके बाद जो अगली वैकेंसी आई थी उसमें जो है कि उस जो पद है उसको वहाँ पर ऐड किया गया था 2016 में। और वैसे ही देखिए इसमें भी यही किया जा सकता है, लगभग यही संभावना है कि इसका जो पद है वो खाली रह जाएगा और जो अगली वैकेंसी 4000 के करीब जनवरी में आने वाली है उसी में इस पद को यहाँ पर हो सकता है ऐड कर दिया जाए। लेकिन आपको करना क्या है कि आपको लगभग प्रेशर जा कर के यहाँ पर आयोग को में प्रेशर बनाना है और अपनी शिकायतों को पहले दर्ज कराइए कि इसका जो सेकंड लिस्ट है वो जल्द से जल्द जारी किया जाए और जो भी कैंडिडेट यहाँ पर पॉइंट से बचे हुए हैं उनका भी यहाँ पर सिलेक्शन हो सके। और देखिए अभी आपको मैं दिखाऊंगा कि आपके जो कमेंट आए हैं उसमें भी बहुत सारे कमेंट को हमने लिया है, तो उसको मैं दिखाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए बात कर लेते हैं कि अब सिलेक्शन के बाद अब आगे क्या होगा। यहाँ पर जो भी जो भी कैंडिडेट का अब सिलेक्शन हो चुका है तो उनके मन में बहुत सारे प्रश्न उठ रहे हैं कि सर सिलेक्शन के बाद अब आगे क्या होगा। तो देखिए आयोग का काम है यहाँ पर एग्जाम फॉर्म फिल कराना और फिर उसके बाद एग्जाम कंडक्ट कराना। एग्जाम कंडक्ट कराने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो है कि फाइनल Result यहाँ पर डिक्लेयर करना। तो यहाँ से देखिए जो फाइनल Result आते ही आयोग का देखिए यहाँ पर काम हो चुका है समाप्त। अब जो काम बचा है वो बचा है अब विभाग का, यानी कि स्वास्थ्य विभाग। अब आप लोगों की जो ज्वाइनिंग है वो आप लोगों का ज्वाइनिंग जो है स्वास्थ्य विभाग अब कराएगा। तो स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से ही अब आपको कौन सा जिला दिया जाएगा, गृह जनपद मिलेगा या फिर आपके ज़िले के जस्ट बगल वाला ज़िला मिलेगा, वो सभी जो भी जानकारी है वो आपको स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। और जो है कि आप हमारे चैनल पर से जुड़े रहेंगे तो ऐसी सूचनाएँ आपको आगे भी मिलती रहेंगी। जो भी ज्वाइनिंग से रिलेटेड है कि आपको गृह जनपद मिलेगा या नहीं, इन सब समस्याएँ तमाम उत्पन्न है लोगों के मन में यहाँ पर बार बार जो है ऐसे क्वेश्चन उत्पन्न हो रहे हैं कि मिलेगा कि नहीं जिला। तो इन सभी समस्याओं का निवारण जो है कि आपको जल्द ही चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि जो भी हमारे संपर्क सूत्र हैं उनसे हम लोग यहाँ पर संपर्क करेंगे। उसके बाद जो है कि आपका जो यहाँ पर ज्वाइनिंग को लेकर जो भी समस्या है उसको जो है कि यहाँ पर दूर करने का प्रयास किया जाएगा। अब इन्हीं का देख लीजिए, खुशबू सानी का कहना है कि मेरा छियालीस नंबर है, क्यों नहीं हुआ। तो देखिए आप फिर से एक बार जो अपने आंसर की को रीचेक करिए और जो है कि आपका ओबीसी ही है लग रहा है, हमने पूछा कैटेगरी तो इन्होंने अभी रिप्लाई नहीं किया है, तो हमें लगता है कि ओबीसी कैटेगरी के ही हैं। और इनका देखिए छियालीस नंबर ये बता रहे हैं, जो कि ओबीसी का कटाव जो है कि बयालीस दशमलव पाँच गया है। इतने नंबर पे आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाना चाहिए था, लेकिन क्यों नहीं हुआ है। तो आप पहले एक बार जो है कि अपने आंसर की को रीचेक करिए और उसमें जो ओ एम आर सीट है ओ एम आर सीट पर चेक करिए, और आपको बुकलेट में नहीं चेक करना है। बुकलेट में भी यहाँ पर लोग यहाँ पर टिक लगा दे रहे हैं कि हाँ ये सही है, उसमें ओ एम आर में उसको कलर ही नहीं किए हैं। तो आप सबसे पहले जो है कि ओ एम आर में चेक करिए कि आपके कितने मार्क्स जो है बन रहे हैं आंसर की से, तब जो है उसके बाद जो है कि देखिए कि आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ है। तो देखिए जो ये हमारे यहाँ पर जो वीवर हैं नेहा दुबे, इनका कहना है कि सर मैं ई डब्ल्यू एस से हूँ और अड़तीस नंबर था और नहीं हुआ सिलेक्शन। हमने सोचा, हमने कहा कि ओ एम आर में कोई गड़बड़ी हुई होगी, तो उन्होंने कहा नहीं सर डी भी कराने गए थे, ई डब्ल्यू एस करेक्ट नहीं होगा होगा ऐसा हो सकता है। तो देखिए ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट सही होने ना होने पर यू आर में इनको कंसीडर किया गया, ऐसा हो सकता है। तो उन्होंने कहा कि सर सब सही था और जो है कि और जो है पाँच एक दो हज़ार बाईस के पहले का ये जो है कि बना हुआ था, तो हो सकता है कि इनके जो कि ई डब्ल्यू एस को कंसीडर ना किया गया हो और अन्य जो है कि समस्याएं डॉक्यूमेंट से रिलेटेड ही हो सकती हैं आपकी। और देखिए एक और फ्रेंड्स हैं यहाँ पर स्वाति राजपूत का कहना है कि सर प्रोविजनल का क्या मतलब है, तो आपको इस वीडियो के माध्यम से बता ही दिया होगा प्रोविजनल का क्या मतलब है। आप शुरुआत में ही आपको जो है कि इसकी सूचना प्रोवाइड कर दी गई है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि आप जो है कि प्रोविजनल के बारे में समझ गए होंगे और लिस्ट के बारे में भी आपको जानकारी मिल गई होगी। और जिनके भी यहाँ पर देखिए मार्क्स आसपास में है वो लोग पहुँचिए आयोग और उनसे जो है कि अपनी शिकायत को दर्ज कराइए और जो भी आगे होगा आपको इस माध्यम के चैनल के माध्यम से सूचना आपको प्रोवाइड करने का प्रयास किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि इससे जो है कि हमको मोटिवेशन मिलता है और वीडियो आगे जो है कि और यहाँ पर कंटिन्यू करने का प्रयास किया जाता है। तो और जिसके कोई भी अगर क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, उसका रिप्लाई जो है कि हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, thanks for watching this video.